नमस्कार, मैं विवेकनाथ त्रिपाठी NIOS की स्टूडियो में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोग के समक्ष अंतःविषयी एवं अंतर्विषयी समेकन के बारे में चर्चा करूंगा। सबसे पहले हमें यह जान लेना आवश्यक है कि अंतःविषयी और अंतर्विषयी समेकन क्या है और इसमें मूल अंतर क्या है। अंतःविषयी समेकन को हम इंट्राडिसिप्लिनरी इंटीग्रेशन बोलते हैं, विद इन सब्जेक्ट एरिया, और जो इंटरडिसिप्लिनरी है उसको हम अंतर्विषयी समेकन कहते हैं। इसको हम बोलते हैं विद इन सब्जेक्ट, जिसको अंतः विषयी समेकन, और इंटरडिसिप्लिनरी सब्जेक्ट बिटवीन, यानी दो विषयों के बीच जब समेकन हो तो उसे हम अंतर विषयी समेकन कहेंगे, लेकिन जब एक ही विषय की सीमाओं के अंतर्गत समेकन हो तो उसे हम अंतः विषयी समेकन कहते हैं। सामान्य रूप से आइए हम समझते हैं अंतः विषयी समेकन क्या है। अंतः विषयी समेकन वह होता है जहां एक ही विषय क्षेत्र के अंदर उसी विषय के ज्ञान या कौशल को जोड़ा जाता है, उसी विषय की एक दक्षता का दूसरी दक्षता से संबंध निकाला जाता है। मतलब एक विषय की सीमाओं के अंतर्गत होने वाले समेकन को हम अंतर्विषयी समेकन कहते हैं। जैसे अभी मैंने कहा कि उसी विषय की एक दक्षता का दूसरी दक्षता से संबंध निकालना। जैसे मान लीजिए किसी छोटी कक्षा में कोई पाठ्यक्रम है और उस पाठ्यक्रम के अंतर्गत, उस विषय के अंतर्गत एक पाठ है गांव में जीवन, या हम बच्चों को यह पढ़ाना चाहते हैं कि पास पड़ोस क्या होता है, परिवार क्या होता है, त्यौहार क्या होता है, तो इन सबको हम समेकित करके गांव में जीवन नामक पाठ की चर्चा करें। और जब हम गांव में जीवन नामक पाठ की चर्चा करेंगे विद्यार्थियों के समक्ष, तो अपने आप पास पड़ोस की चर्चा हो जाएगी, पास पड़ोस की चर्चा होगी, परिवार की चर्चा हो जाएगी, और गांव में जीवन, गांव में लोग क्या करते हैं इसकी चर्चा हो जाएगी, गांव में कौन-कौन से त्यौहार मनाए जाते हैं इसकी चर्चा हो जाएगी। यह अध्यापक बंधुओं पर निर्भर करता है कि वो उस पाठ को किस तरह से समेकित करते हैं। यानी गांव में जो जीवन नामक पाठ है उसको उसी, उसी विषय की विभिन्न दक्षताओं से कैसे समेकित करते हैं, कैसे एक साथ विद्यार्थियों को अन्य दक्षताओं के साथ समेकित करते हुए अधिगम कराते हैं।
और हम ऐसा कर भी सकते हैं। जबकि दूसरी तरफ जो अंतर Vishayi Samekan होता है उसमें दो या दो से अधिक भिन्न भिन्न विषयों के मध्य ज्ञान एवं कौशल का समेकन किया जाता है, अर्थात एक विषय और दूसरा विषय। पहले वाले में हमने देखा कि जो अंतर Vishayi Samekan है, अंतः Vishayi Samekan है, उसमें हम एक ही विषय के विभिन्न दक्षताओं को एकीकृत कर रहे होते हैं। लेकिन जो दूसरा है जिसे हम अंतर Vishayi Samekan कह रहे हैं, उसमें एक विषय और दूसरा विषय, यानी दोनों विषयों के बीच समेकन कर रहे होते हैं। जैसे आप उदाहरण के रूप में ले सकते हैं, हम समझने के लिए हम बात कर सकते हैं कि अंतर्विषयी समेकन, हमने उसमें उदाहरण दिया कि गांव में जीवन जो अंत है उसमें गांव में जीवन का हम अन्य दक्षताओं के साथ समेकन कर रहे हैं। लेकिन अंतः, अंतः में जैसे तो हमें सबसे पहले विचार करना होगा कि कौन सा ऐसा संप्रत्यय, कौन सी ऐसी दक्षता है जिसका हम एक विषय के साथ दूसरे विषय से संबंध स्थापित कर सकें। मान लीजिए हमने जल को ले लिया, अब जल को हम किस तरह से समेकित कर रहे हैं, किस विषय के साथ उसका संबंध स्थापित कर रहे हैं, कौन सा ऐसा जल का संप्रत्यय है जो अपने विषय की बाउंड्री से बाहर जाकर, सीमा से बाहर जाकर के दूसरे विषय के साथ समेकित हो रहा है। तो हम ऐसे बोल सकते हैं बच्चों के सामने जल जब हम चर्चा करने के लिए शिक्षण बिंदु के रूप में चयन करें तो बच्चों से पूछें कि जल के प्राकृतिक स्रोत क्या हैं। बच्चे बताएंगे तालाब, नदियाँ, झरने। लेकिन जब हम बच्चों से कहें कि जल में कौन-कौन से भौतिक और रासायनिक गुण हैं, तो वो भौतिक विषय का, भौतिक शास्त्र विज्ञान का विषय वस्तु हो जाएगा। और उन्हीं के समक्ष एक जार में किसी बच्चे को बोले कि पानी लेके आओ, और उस जार का आयतन, उस जार का एरिया, क्षेत्रफल निकालने के लिए हम बोलें कि इस जार में कितना पानी है माप करके बताइए, तो वो गणित का विषय हो गया। इस तरह से जब हम समेकन कर रहे होते हैं, अधिगम कर रहे होते हैं, तो वो जो है अंतर्विषयी समेकन होता है। अंतर्विषयी समेकन यह एक शिक्षण विधि है, एक विषय वस्तु को विभिन्न विषयों के विषय वस्तु के साथ समेकित करना। जबकि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के दौरान एक जैसे विषयों के अंदर अंतर संबंधित ज्ञान एवं कौशलों को सम्मिलित करना अंतर्विषयी समेकन कहलाता है। जैसे विज्ञान एवं गणित की अवधारणा है। अब विज्ञान एवं गणित दो अलग-अलग विषय हैं, इनकी दक्षता को हम कैसे समेकित करें, तो कुछ ऐसे विषय वस्तु होंगे जिसका संबंध विज्ञान से भी होगा, जिसका संबंध गणित से भी होगा। हम चाहें तो एग्जाम्पल बहुत सारे ले सकते हैं, जैसे गति का एग्जाम्पल, स्पीड पढ़ाना है, गति, तो हम उसको क्रिया के माध्यम से भी पढ़ा सकते हैं, हम उसको एक विषय के साथ दूसरे विषय के साथ समेकित करके भी अंतः और अंतः दोनों प्रकार के समेकन, अंतः और अंतर, अंतर में हम गणित और विज्ञान का और अंतः में हम गति से संबंधित ही किसी और दक्षता का अध्ययन करा सकते हैं। जैसे गति है, बच्चों को दौड़ने के लिए बोला, एक एक्टिविटी कराई, या एक विद्यार्थी ने किलोमीटर दौड़ लगाया, इस तरह की जब संख्या को हम बोलेंगे तो गणित का विषय हो जाएगा। जब गति एक घंटे में कितने मीटर दूर, दूरी तय कर रहा है, इस तरह की बात करेंगे तो विज्ञान में भी गति क्यों तेज बढ़ रही है, गति के बढ़ने के क्या कारण है, तो विज्ञान का विषय आ जाएगा। इस तरह से हम गणित और विज्ञान में समेकन कर सकते हैं। दूसरी तरफ अंतर Vishayi समेकन की प्रक्रिया में एक कोर विषय दक्षता को सुदृढ़ करने हेतु विभिन्न विषय क्षेत्रों को जोड़ा जाता है। इस प्रकार के समेकन में अधिगम प्रतिफल, कौशल दक्षताएं एक केंद्र कोर बनाती हैं। जैसे एक सेंट्रल पॉइंट होगा, एक टीचिंग पॉइंट होगा और उस टीचिंग पॉइंट को, उस शिक्षण बिंदु को हम विभिन्न विषयों से जोड़ेंगे, उसकी अधिगम प्रतिफल को, दक्षताओं को जोड़ने का प्रयास करेंगे। और जहाँ तक संभव है इस क्रिया में विद्यार्थियों के वास्तविक जीवन अनुभव को जोड़ा जाता है। जब हम केंद्र बिंदु बना रहे होते हैं तो हम कोशिश करते हैं कि विद्यार्थियों का जो अधिगम अनुभव है उसके साथ हम जोड़ें। अब जैसे अंतर Vishayi समेकन है, उसमें क्या-क्या होता है, हमने अभी तक बात किया कि अंतः Vishayi समेकन क्या है, अंतर Vishayi समेकन क्या है। हमने थोड़ी-थोड़ी चर्चा की अंतर Vishayi समेकन का और अंतर Vishayi समेकन का। अंतर Vishayi समेकन में कुछ विशेषताएं जैसे इस तरह से आती हैं कि अंतर Vishayi समेकन का शिक्षण केंद्र एक अध्ययन क्षेत्र के यथार्थ से परे होता है, यानी इसका अध्ययन केंद्र एक विषय के इतर, विषय के बाहर होता है। इस प्रकार का समेकन जो होता है वो जटिल होता है या प्रश्नों पर केंद्रित होता है। इसमें हम मैक्सिमम अधिकतम अन्वेषण की पद्धति की विशिष्टता का गुण का पालन करते हैं। इस प्रकार का समेकन अध्ययन क्षेत्र को अंतर्दृष्टि देता है। जब हम इंट्रा इंटरडिसिप्लिनरी की बात कर रहे होते हैं, अंतर समेकन की प्रक्रिया की बात कर रहे होते हैं, तो हमें एक इंसाइट डेवलप होती है, उसमें हम पर्पसफुली ऑब्जेक्टिव बेस्ड इंटीग्रेशन कर रहे होते हैं। इस प्रकार का जब समेकन होता है तो वो प्रयोजनवादी होता है, प्रैग्मेटिज्म बेस्ड होता है, जो नवीन समझ के रूप में संज्ञानात्मक वृद्धि करता है। इस तरह से हमने जो है अंतर Vishayi समेकन को समझा। मूल रूप से जो दो विषय विभिन्न अपनी दो विभिन्न विषय अपनी सीमाओं को पार करके नवीन ज्ञान एवं सिद्धांत का निर्माण कर रहे होते हैं या करने का प्रयास करते हैं या उनका लक्ष्य होता है, तो उसे हम अंतर Vishayi समेकन कह सकते हैं। जैसे स्वास्थ्य देखभाल, आनुवंशिकी, हेरिडिटी का अध्ययन इंटर डिसिप्लिनरी अप्रोच के अंतर्गत किया जा सकता है, अंतरशास्त्रीय अध्ययन क्षेत्र के अंतर्गत आता है। किसी मुद्दे को बहुदृष्टि के परिप्रेक्ष्य में देखना, जांचने का प्रयास करना, विश्लेषण करना। उदाहरण के लिए जैसे मान लीजिए हम चिकित्सा शास्त्र, मेडिकल साइंस के किसी भी प्रकरण को लें, कोई व्यक्ति बीमार है या उसको चोट लग गई है तो उसके इलाज के लिए डॉक्टरों का एक पूरा समूह कार्य करेगा, एक परीक्षण करेगा, टेस्ट करेगा, देखेगा कि चोट के कारण कौन-कौन से जो उसके बॉडी पार्ट्स हैं वो काम कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, किस तरह की आ, उसको हार्म हुआ है, किस तरह का नुकसान हुआ है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आ, उसका ऑपरेशन करने के लिए एक्सपर्ट बुला, बुलाना पड़ेगा, मेडिसिन के एक्सपर्ट को बुलाना पड़ेगा। इस तरह से अलग-अलग डिसिप्लिन में जो एक्सपर्ट होते हैं उनको बुलाना पड़ेगा। लेकिन सबका पर्पज क्या होगा? उस बीमार व्यक्ति को ठीक करना, एक साथ काम करके समस्या का निदान करना। यह अंतर्विषयी समेकन का उदाहरण है। हो सकता है इस तरह से हम करते भी हैं, आपने देखा भी होगा। आइए हम कुछ और उदाहरण लेते हैं अंतर्विषयी समेकन के लिए। जैसे अंतर्विषयी समेकन को समझने के लिए मैंने बोला कि एक विषय की सीमा के बाहर या दो विषयों के बीच में जो समेकन होगा उसे हम अंतर्विषयी समेकन कहेंगे। जैसे अगर हम एक उदाहरण लें कि ओलंपिक खेल का आयोजन, एक समान ओलंपिक का अंतर्विषयी एकीकरण प्राथमिक स्तर पर कैसे करेंगे हम? हमें सोचना चाहिए कि जैसे एक विषय है ओलंपिक, बच्चों को ओलंपिक के बारे में बताना है तो उसका आयोजन हम कैसे करें? तो हमें हर विषय की दक्षता निकालनी पड़ेगी कि ओलंपिक का संप्रत्यय एक केंद्र बिंदु है और उस केंद्र बिंदु से हमें विभिन्न प्रकार के दक्षताओं, विभिन्न प्रकार के विषयों को जोड़ना है। जैसे आप चाहें तो भाषा के रूप में बोल सकते हैं कि बच्चों ओलंपिक के बारे में चार लाइन पांच वाक्य लिखो। आप बोल सकते हैं, बच्चों से क्रिया के माध्यम से कह करके अधिगम करा सकते हैं, बोल सकते हैं कि ओलंपिक का आयोजन करने वाले देश का मानचित्र बनाइए। इसके पहले हमने कहा कि ओलंपिक आयोजन के विषय में पांच वाक्य लिखें, मतलब भाषा का ज्ञान, लिखना सिखाना, भाषा का ज्ञान दे रहे हैं। दूसरी तरफ हम कह रहे हैं कि ओलंपिक का आयोजन करने वाले देश का मानचित्र बनाइए, तो हम भूगोल का ज्ञान दे रहे हैं। इस तरह से हम बच्चों को ओलंपिक का परिदृश्य दिखाएं और बताएं कि परेड जो हो रही है उस मार्ग को दर्शाइए। गणित, किसी बच्चे से कहें कि जो पोस्टर लगा हुआ है ओलंपिक के लिए, जो बहुत सारे विज्ञापन और उसका जो चित्र है उसको आप बनाइए, उस पर पोस्टर बनाइए ओलंपिक के। कला की बात, अगर वहीं पे हम कहें कि ओलंपिक के जो विजेता हैं उनके लिए कविता का वाचन करिए, कविता लिखिए, लेखन विषय। इस तरह से हम कई उदाहरण ले सकते हैं, जैसे मौसम को विषय के रूप में, फिर इसका अन्य विषयों के साथ संबंध, पर्यावरण, मौसम का आसानी के साथ संबंध हो जाएगा, सामाजिक विज्ञान के साथ संबंध हो जाएगा।
विज्ञान के साथ संबंध हो जाएगा। इस तरह से यह हमारी दक्षता है, हमारी दक्षता के ऊपर निर्भर करता है कि हम उस केंद्र बिंदु जो शिक्षण के रूप में चयन किए हैं उसको हम किस तरह से अन्य विषयों के साथ समेकित कर रहे हैं। मानव शरीर है, इसको ले सकते हैं। इस प्रकार से हम एक विषय का दूसरे विषय के साथ समेकन कर सकते हैं। आइए एक और उदाहरण लेते हैं, जैसे संख्यात्मक कौशल। जो स्किल होती है उसको भी हम विभिन्न विषयों के साथ जोड़ सकते हैं। भूगोल के साथ जोड़ सकते हैं, उसको गणित के साथ जोड़ सकते हैं, उसको विज्ञान के साथ जोड़ सकते हैं। इस तरह से हम अंतर्विषयी और अंतर्विषयी समेकन को एक साथ समझ सकते हैं। बात करते हैं कि अंतःशास्त्रीय जो इंटरडिसिप्लिनरी इंटीग्रेशन है उसकी आवश्यकता क्या है, क्यों उसकी आवश्यकता पड़ती है। अगर हम कहें कि उसकी आवश्यकता विद्यार्थी के अधिगम में वृद्धि के कारण होती है तो इसमें कुछ भी गलत नहीं है, क्योंकि हम अंतर विषय समेकन से विद्यार्थियों के अंदर रुचि उत्पन्न कर रहे होते हैं, हम उनके अंतर्गत ज्ञान का विकास कर रहे होते हैं, अंतर्दृष्टि दे रहे होते हैं, समस्या के समाधान के लिए अन्य रास्तों को सुझा रहे होते हैं। मतलब अंतर्विषयी जो समेकन होता है उसकी आवश्यकता यह है जिससे विद्यार्थियों में अधिगम की वृद्धि हो, उनके अंदर रुचि, इच्छा शक्ति की वृद्धि हो। केपिको 2009 ने बहुत अच्छी बात कही। उन्होंने छह बातों को मुख्य रूप से कहा कि जो अंतर्विषयी समेकन है उसकी आवश्यकता क्यों होती है और उससे विद्यार्थियों में क्या-क्या क्षमताएं विकसित होती हैं। जैसे पहली, पहचान करने की, यानी जो कॉन्सेप्ट है उसको रिकॉग्नाइज करना। फिर क्रिटिकल थिंकिंग करने की, जब तक वो आलोचनात्मक चिंतन नहीं करेगा विद्यार्थी, क्रिटिकल थिंकिंग नहीं करेगा, तब तक एक विषय का दूसरे विषय के साथ इंटीग्रेशन ही नहीं कर पाएगा। तीसरा जो है अस्पष्टता को सहना, क्लियरिटी नहीं होती है तो भी उसको टॉलरेंस कैपेसिटी बढ़ती है, नैतिक चिंता को सराहना और स्वीकार करना। अंतःशास्त्रीय अध्ययन क्षेत्र विद्यार्थियों के पूर्वाग्रह को पहचानने में सहायक होता है। यह विद्यार्थियों को अनुदेशन के माध्यम से समझने का प्रयास करता है कि क्या है तथा कैसे इस क्या है तक हम पहुंचते हैं। इस प्रकार से अंतरशास्त्रीय अनुदेशात्मक जो होता है, अनुशासनात्मक अनुदेशन विद्यार्थियों की संज्ञानात्मक क्षमताओं, मस्तिष्क आधारित कौशल और मानसिक क्रियाओं को भी विकसित करने में सहायक होता है। अंतर अध्ययन क्षेत्र की जो दूसरा सबसे बड़ी आवश्यकता होती है कि वो अधिगम को सार्थक एवं महत्वपूर्ण बनाने का प्रयास करता है। फिंक ने बहुत अच्छी बात कही कि शैक्षिक, जब शिक्षक शिक्षार्थी को कई कौशल सिखाता है, शैक्षिक प्रक्रिया के प्रति अंतर्दृष्टि विकसित करता है, जो शिक्षार्थी के लिए अर्थपूर्ण होता है, वह धीरे धीरे अधिगम प्रक्रिया में व्यवस्थित करना सीख लेता है। अतः अधिगम जो वो होता है वो सर्वश्रेष्ठ होता है। इसमें उन्होंने छह गुणों की चर्चा की, जैसे सूचना ग्रहण करना तथा विचारों को समझने का आधार प्रदान करना। दूसरा, प्रयोगात्मक कैसे की समझ को विकसित कर तथा कौशल को कब उपयोग में लाना है का ज्ञान विकसित करना। समाकलन के लिए विभिन्न विचारों को जानने की क्षमता, यानी जो इसकी आवश्यकता है वो इसलिए होती है कि हम इंटीग्रेशन के लिए आइडियोलॉजी कैसे डेवलप करें, उसके लिए आइडियाज़ कैसे डेवलप करें, विचार कैसे डेवलप करें, ये भी विकसित होता है। मानवीय आयाम, सामाजिक व्यक्तिगत मुद्दों को पहचानना और उनको किसी विषय के साथ समेकित करना, ये भी जो है हम अंतर्विषयी समेकन के अंतर्गत करते हैं। ध्यान देना, विद्यार्थियों में भावना, रुचि एवं मूल्यों को पहचानने की क्षमता विकसित करना। अधिगम कैसे करें, विद्यार्थी अधिगम प्रक्रिया को कैसे सीखे, इस अंतर्दृष्टि को विकसित करना भी अंतर Vishayi Samekan के अंतर्गत आता है। हमने अभी तक चर्चा की अंतर और अंतः Vishayi Samekan। अंतर Vishayi Samekan के लिए हमने फिंक के बताए गए गुणों की चर्चा की। हम बात करते हैं कि अंतर विषयी और अंतः Vishayi Samekan से लाभ क्या होता है। दोनों, एक तो विषय के अंतर्गत होता है, दूसरा है विषय से इतर होता है, लेकिन दोनों का ऑलमोस्ट जो उद्देश्य होता है वो अधिगम प्रक्रिया को बढ़ाना ही होता है। परीक्षा के प्राप्तांकों में सुधार करना, छात्र अपनी गति के अनुसार सीख सकें, इस तरह का वातावरण, इस तरह का अवसर प्रदान करना, कम समय में अधिक पाठ्यक्रम का अध्ययन करना। अगर हम अंतःविषयी समेकन में एक दक्षता को दूसरे दक्षता के साथ जोड़ते हैं, मतलब एक दक्षता के साथ दूसरी दक्षता का अध्ययन कर रहे होते हैं, उसी तरह अंतर Vishayi Samekan में अगर हम एक विषय को दूसरे विषय के साथ जोड़ रहे हैं तो हम एक विषय के साथ दूसरे विषय का अध्ययन कर रहे होते हैं। इस तरह से ये लाभ हैं अंतर और अंतर Vishayi Samekan के, जिसके थ्रू हम अधिगम प्रक्रिया को बढ़ाने का प्रयास करते हैं और अधिगम प्रक्रिया के साथ साथ दक्षताएं विकसित करते हैं विद्यार्थियों में, ताकि वो एक विषय के साथ दूसरे विषय का विषय का संबंध स्थापित कर सकें, एक दक्षता के साथ दूसरी दक्षता का संबंध स्थापित कर सकें। सामान्य रूप से जब हम इस तरह का कार्य कर रहे होते हैं तो सबसे पहले हमें पाठ, थीम या मुद्दे पर मुख्य विचार करना होगा, अधिगम प्रतिफलों पर विचार करना होगा, उसके बाद उसकी पहचान करनी होगी, तत्कालिक पाठों के बाहर तक के ज्ञान तथा कौशल को सीखना होगा। अधिगम के समेकित उपागम द्वारा विद्यार्थियों को पाठ्य ज्ञान तथा कौशल अर्जित करने हेतु मार्गदर्शन करना होगा। इस तरह से जब हम इन क्रियाओं का पालन करेंगे तो हम जो अंतः या अंतर जो समेकन है उसमें जो है हम आ, एक अच्छी पाठ्य योजना, एक अच्छा समेकन, अच्छा शिक्षण कर रहे होते हैं या कर लेंगे। अंतः Vishayi evam Antar Vishayi Samekan को दर्शाता हुआ चित्र, जैसे इस चित्र में हम देख रहे हैं कि इस चित्र में दो भाग हैं। एक भाग में सिर्फ अंतः Vishayi डिसिप्लिनरी लिखा हुआ है और दूसरे भाग में इंटरडिसिप्लिनरी लिखा हुआ है, जिसमें दो सर्किल हैं, एक पिंक और एक ग्रीन। और दूसरे जो, जो पहला भाग है उसमें सिर्फ पिंक है। तो जो पिंक है वो अंतः Vishayi Samekan को दर्शा रहा है और जो ग्रीन और पिंक दोनों मिक्स करके येलो का एक प्रतिरूप बना रहे हैं, पीले कलर का प्रतिरूप बना रहे हैं, वो अंतर Vishayi Samekan को दर्शाता है। अर्थात कहने का तात्पर्य है कि जो अंतः Vishayi है वो विषय क्षेत्र के अंदर है, सिर्फ उसकी सर्किल के अंतर्गत पिंक ही दिख रहा है, लेकिन जो अंतर Vishayi Samekan है उसके अंतर्गत हमें पिंक भी, हमें पीला भी और हमें ग्रीन भी दिख रहा है। तो ये उदाहरण है। एक और उदाहरण अगर हम लें, जैसे आ, हम देखते हैं कि विभिन्न प्रकार के फल हैं, जैसे आ, हमारे घर के टेबल पे रखा हुआ था, आ, रखा हुआ होता है डाइनिंग टेबल पे, उसमें गाजर भी है, उसमें केला भी है, उसमें मिर्च भी है, उसमें खीरा भी है। लेकिन इसको हम दोनों तरह से कैसे जोड़ेंगे, इंटर यानी अंतः और इंट्रा कैसे जोड़ेंगे, अंतः और अंतः Vishayi Samekan। अब इसको देखते हैं, गाजर उसका अपना एक अस्तित्व है, केला उसका अपना एक अस्तित्व है, प्याज उसका अपना अस्तित्व, अपनी विशेषताएं, अपना गुण है। हम चाहें लेकिन सभी एक ही हैं। क्या हैं? फल हैं, सभी फल हैं। हम चाहें तो केले के साथ गाजर की तुलना कर सकते हैं कि गाजर और केला कहाँ पैदा होता है, उसका उत्पादन कैसे होता है, इससे क्या मिलता है, इससे गाजर खाने से क्या-क्या हमें लाभ होगा केला खाने से। इस तरह से हम अंतःविषयी समेकन कर रहे होते हैं। हम कोशिश कर रहे होते हैं कि एक संप्रत्यय के साथ दूसरे संप्रत्यय को आसानी से जोड़ करके बच्चों को अधिगम कराएं। इसी को हम अंतर्विषयी समेकन में भी कर सकते हैं। जैसे उन्हीं फलों को हमने सलाद के रूप में काट दिया। हमने, आप देख रहे हैं कि चार प्रकार के चित्र में चार प्रकार के टोकरी रखी हुई है, चार प्रकार के प्लेट्स हैं और उसमें फल काट काट करके रखे हुए हैं। पहले वाले में कटे हुए नहीं थे, इसमें काट के रखा हुआ है। मतलब हमने उन सारे विषय को मिला करके एक नई चीज़ बना ली जिसे हम इंटरडिसिप्लिनरी का नाम दे रहे हैं, अंतः Vishayi Samekan का नाम दे रहे हैं। हमने सलाद बना लिया, उसके स्वाद में परिवर्तन कर दिया। तो इस तरह से अंतः Vishayi Samekan होता है। अंतर एवं अंतर, इंट्रा और इंटर, ये दो चीजें हैं, बहुत हमें सावधानी से देखना होगा। अंत जो होता है वो विद इन सब्जेक्ट यानी एक ही विषय के अंतर्गत होता है, और जो इंटर होता है वो एक, एक विषय से दूसरे के अंतर्गत आता है, यानी बिटवीन सब्जेक्ट। जब हम समेकन बिटवीन सब्जेक्ट की बात कर रहे होते हैं तो अंतर समेकन की बात कर रहे होते हैं, और जब हम अंतः विषय समेकन की बात कर रहे होते हैं तो हम विद इन सब्जेक्ट की बात कर रहे होते हैं, यानी विषय के बीच। आइए कुछ बिंदुओं के माध्यम से हम इसको देखते हैं कि दोनों में क्या अंतर है, अंत एवं अंतर Vishayi Samekan में। जैसे जो अंतर्विषयी समेकन होता है, इसमें शिक्षण के दौरान एक ही विषय के विभिन्न ज्ञान कौशल को एक साथ जोड़ करके अधिगम करते हैं। यानी मैंने पहले भी बताया कि एक दक्षता का दूसरे दक्षता के साथ संबंध निकालना उसी विषय के अंतर्गत, विषय की सीमाओं से परे नहीं, विषय के सीमाओं के अंतर्गत, तो वो अंतर्विषयी समेकन होगा। जब इसको हम एक विषय के बाद दूसरे विषय के साथ संबंध जोड़ते हैं, जैसे इस प्रकार के समेकन में दो विषयों के बीच संबंध जोड़ा जाता है, जो अंतर्विषयी समेकन होता है, अंतर Vishayi Samekan में दो विषयों के बीच संबंध ज्ञान और कौशलों को जोड़ने का प्रयास किया जाता है। इसमें जो अंतर्विषयी समेकन होता है, इसमें शिक्षक द्वारा कक्षा शिक्षण के दौरान जब वो कक्षा में शिक्षण कर रहा होता है तो कक्षा शिक्षण के दौरान वो एक ही विषय के विभिन्न पाठों के भिन्न भिन्न संप्रत्यय को आपस में समेकित करता है। हमने उदाहरण दिए कि एक समय एक संप्रत्यय को दूसरी संप्रत्यय के साथ कैसे जोड़ेंगे, एक दक्षता को दूसरी दक्षता के साथ। हमने उदाहरण दिया था अभी गांव में जीवन, उसका पास पड़ोस, उसका परिवार के साथ, वह अंतः विषय समेकन का उदाहरण है। हमने विभिन्न फलों को काट करके एक साथ एक प्लेट में रखा, अंतर विषय समेकन का उदाहरण है। वहीं पर अंतर विषय समेकन में पाठ, थीम अथवा मुख्य विचार को एक से अधिक विषयों में ढूंढने का कार्य किया जाता है। यानी जो थीम है उसका अन्य किसी विषय के साथ क्या संबंध है, उसमें हम मूल रूप से यह देखते हैं कि जो थीम है उसका दूसरे विषय के साथ क्या संबंध है। जो अंतर विषय है इसमें एक दक्षता को ही उस पाठ में अन्य दक्षताओं के साथ संबंध जोड़ा जाता है, जबकि अंतर विषय समेकन में दक्षता को केंद्र बिंदु समेकन में दक्षता को केंद्र बिंदु मानकर अन्य विषयों से संबंध जोड़ा जाता है। अंतर विषय समेकन में ज्ञान एवं कौशलों को एक विषय के अंदर हम संगठित करने का प्रयास करते हैं, जबकि अंतर विषय समेकन में प्रत्येक विषय का विषय क्षेत्र भिन्न होता है। ये बहुत ध्यान देने वाली बात है कि अंतर विषय समेकन में हम एक ही विषय के अंतर्गत, एक ही विषय के अंदर ज्ञान एवं कौशलों को एकीकृत करते हैं, संगठित करते हैं, जबकि अंतर विषय समेकन में हम प्रत्येक विषय का विषय क्षेत्र भिन्न होता है, उसको संगठित करने की कोशिश करते हैं। अंतर विषय समेकन में संप्रत्यय की संरचना के अनुसार विषय वस्तु को महत्व दिया जाता है, जबकि अंतर विषय समेकन में संबंधित प्रकरण पर शिक्षक योजना बनाता है और यह देखता है कि विभिन्न विधियों और विभिन्न विषयों के बीच में उस संप्रत्यय से क्या संबंध है। अंतर एवं अंतर विषय समेकन में अंतर जैसे एक तरह सा ये होता है कि अंतर विषय समेकन का उद्देश्य ज्ञान एवं कौशलों को इस प्रकार एकीकृत करना जो संपूर्ण विषय वस्तु को एज ए होल रिप्रेजेंट कर सके, यानी किसी कंटेंट को हम संपूर्ण रूप से प्रेजेंट कर रहे होते हैं। जबकि अंतर विषय समेकन में शिक्षक क्या करता है, दो विषयों को एक साथ परिप्रेक्ष्य में नहीं ला सकता। हाँ, उसको समेकन करने के लिए अंतर विषयी समेकन करने के लिए विभिन्न विषयों के बीच एक संप्रत्यय के साथ संबंध जोड़ना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा।
जो अंतर्विषयी समेकन है उसमें हम ज्ञान एवं कौशल को एक कक्षा से दूसरी कक्षा के साथ जोड़ सकते हैं। एक ही संप्रत्यय को कक्षा दो में कक्षा चार में पढ़ा सकते हैं और कक्षा चार और कक्षा दो वाले संप्रत्यय से जोड़ होते हैं और जुड़े भी हुए होते हैं, जबकि इसमें ऐसा नहीं होता है। इसमें जो अंतर्विषयी समेकन होता है इसमें अपना एक विषय क्षेत्र होता है। अंतर्विषयी समेकन केवल एक विषय क्षेत्र के अंतर्गत कार्य करता है, जबकि अंतर्विषयी समेकन जो है एक से अधिक, दो से अधिक या दो, दो से अधिक विषयों के बीच में कार्य कर रहा होता है। अंतर्विषयी जो समेकन होता है वो अंतर्विषय कौशल तथा अवधारणाएं उसके अंतर्गत निहित होती हैं, जबकि अंतर्विषयी समेकन में मुख्य थीम पर विभिन्न विषयों को संगठित किया जाता है। अंतर्विषयी समेकन में एक अवधारणा दूसरे अवधारणा से और दूसरे अवधारणा पहले अवधारणा से और दोनों अवधारणाएं विषय से जुड़ी रहती हैं, यानी उनका विषय के बाहर कोई लेना देना नहीं होता है और हम ऐसा करते हैं, जोड़ने का प्रयास करते हैं। जबकि अंतर्विषयी समेकन में ज्ञान प्राप्ति का उत्तम साधन विषयों की संरचना होती है। एक विषय कैसा है, उसकी प्रकृति कैसी है, दूसरा विषय कैसा है और उसकी प्रकृति कैसी है। जो शिक्षण बिंदु है उसको हम एक विषय से कैसे समेकित कर रहे हैं, उसको हम दूसरे विषय के साथ कैसे समेकित कर रहे हैं, उनका इंटरचेंज कैसे हो रहा है, कैसे समेकित कर रहे हैं। जो अंतर्विषयी समेकन होता है उसमें सामाजिक रूप से बहुत ज़्यादा ज्ञान का सृजन नहीं किया जाता, लेकिन अंतर्विषयी समेकन में हम सामाजिक ज्ञान का सृजन करने का प्रयास करते हैं। अंतर्विषयी समेकन में एक ही विषय की सीमाओं के अंदर ज्ञान को देखा जाता है, जबकि अंतर्विषयी में सीमाओं का स्पष्ट ज्ञान प्राप्त करना कठिन होता है और हो भी नहीं पाता। तो इस तरह से आज की चर्चा में हमने मूल रूप से ये जाना कि अंतर्विषयी समेकन क्या है, अंतर्विषयी समेकन क्या है, और अंतर्विषयी समेकन के बहुत सारे उदाहरणों के माध्यम से हमने अंतर्विषयी समेकन को समझने का प्रयास किया, अंतर्विषयी समेकन को उदाहरणों के माध्यम से समझने का प्रयास किया। हमने उन दोनों के मध्य अंतर जानने की कोशिश की कि अंतर्विषयी समेकन और अंतर्विषयी समेकन क्या है। सार रूप में हम यही कहें कि अंतर्विषयी समेकन ऐसा समेकन होता है जो एक विषय क्षेत्र की सीमाओं के अंतर्गत होता है। एक दक्षता का दूसरे दक्षता का उसी विषय के अंतर्गत समेकन या एकीकृत करने का प्रयास किया जाता है, जबकि अंतर्विषयी समेकन में एक विषय का दूसरे विषय के साथ समेकन करने का प्रयास किया जाता है। हमने उदाहरण भी दिया, जैसे डॉक्टर, मेडिकल साइंस में इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच बहुत ज़्यादा प्रयोग होती है। तो आज हमने अंतः और अंतर्विषयी समेकन के बारे में चर्चा की। नमस्कार, आप सभी को अगली कक्षा में फिर मिलते हैं।